कंपनी ने जो है रिसेंटली इस ट्रैक्टर के रियर एक्सल में बदलाव करके इस ट्रैक्टर को planetary drive type rear axle के साथ में लॉन्च कर दिया है।
new होलैंड ने
सैतालीस दस के बाद ये दूसरा ऐसा ट्रैक्टर है जिसको कंपनी ने आठ फॉरवर्ड आठ रिवर्स सुपर सटल गियर के साथ में लॉन्च कर दिया है।
कंपनी ने जो है
यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी पावर स्टीयरिंग में जाने वाले ऑयल को ठंडा रखने के लिए जो है यहाँ पर एक और कूलेंट लगा के दे दिया है, जिससे इस ट्रैक्टर की पावर स्टीयरिंग की जो रबरों की लाइफ है, साथ में स्मूथनेस है, वो लंबे समय तक बरकरार रहती है।
सिंगल एक्टिंग कंपनी ने जो है
हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग मिल जाती है। आपको इस ट्रैक्टर में हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग के अंदर डुअल पंप दिए हुए हैं, जो कि 50 हॉर्स पावर श्रेणी में 30 लीटर प्रति मिनट के हिसाब से ऑयल की सप्लाई करते हैं।
अब कंपनी ने जो
इस ट्रैक्टर को सिक्स नहीं बल्कि सेवन स्पीड पेट्रा पीटीयू के साथ में लॉन्च किया है।
इस ट्रैक्टर में कंपनी
ने जो है हैवी से हैवी लोड वाले वर्क करने के लिए heavy duty company fitted dual distributor valve दे दिए हैं।
नमस्कार दोस्त।
दोस्तों आज की फिर एक नई शानदार वीडियो में हम लेकर आए हुए हैं इंडियन ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज के अंदर 50 हॉर्स पावर श्रेणी में रिसेंटली लॉन्च एक ऐसे ट्रैक्टर का फुल रिव्यू वीडियो जो कि अपनी श्रेणी में 205 एनएम की मैक्सिमम टॉर्क के साथ में बेस्ट माइलेज जो है आपको देता है। तो चलिए इस ट्रैक्टर का फुल रिव्यू स्टार्ट करते हैं कुछ डिफरेंट फीचर्स के साथ में। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा, कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में प्लेनेटरी ड्राइव रियर एक्सल दे दिया है, जिससे आपको इस ट्रैक्टर में हैवी से हैवी लोड वाले भी वर्क करने में काफ़ी ज़्यादा शानदार परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलेगी। साथ ही दोस्तों इस ट्रैक्टर में दूसरे बहुत बड़े बदलाव की बात करेंगे। उससे पहले यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में कंपनी ने देख सकते हैं ऑयल को ठंडा रखने के लिए सेपरेट जो है ऑयल कूलेंट सिस्टम लगा के दे दिया है। साथ ही इस ट्रैक्टर में तीसरे सबसे बड़े बदलाव की यदि हम बात करेंगे तो एक्सल सीरीज के अंदर सैंतालीस दस के बाद न्यू होलैंड का दूसरा ये ऐसा ट्रैक्टर है जिसको कंपनी ने जो है सुपर सटल गियर के साथ में लॉन्च किया है, जिसमें आपको आठ फॉरवर्ड आठ reverse fully side shift gear box के साथ में सिंक्रोमैक्स गियर बॉक्स के साथ में सुपर सटल गियर बॉक्स देखने के लिए मिल जाता है। तो चलिए इस ट्रैक्टर में कुछ डिफरेंट और शानदार फीचर्स की बात करते हैं। इस ट्रैक्टर में यदि हम बात करें दोस्तों रेडिएटर के अंदर, तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में काफ़ी बड़ा रेडिएटर ऑफर किया हुआ है, जिससे इस ट्रैक्टर का इंजन बेटर कूलेंट सिस्टम के साथ में वर्क करता है। और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में ड्राई टाइप बेट वाला जो है आपको बेट टाइप एयर क्लीनर देखने के लिए मिल जाता है, जिससे एयर का जो फिल्ट्रेशन है काफ़ी ज़्यादा बेस्ट क्वालिटी के साथ में होता है। साथ ही यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में न्यू होलैंड कंपनी की तरफ से आने वाले डुअल डीजल फिल्टर मिल जाते हैं। और यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में बॉस कंपनी का फ्यूल इनलाइन पंप ऑफर किया हुआ है। साथ ही इस ट्रैक्टर में जो है आपको यहाँ पर 12 वोल्ट 2 किलो वाट तक की सेल्फ स्टार्टर मोटर मिल जाती है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग के अंदर शानदार परफॉर्मेंस देने के लिए कंपनी ने डुअल पंप ऑफर किए हुए हैं, जिससे आपको हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग के अंदर शानदार परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि इस ट्रैक्टर के जो पंप हैं 30 लीटर प्रति मिनट के हिसाब से ऑयल की सप्लाई करते हैं। साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी काफ़ी बड़ा कंपनी ने जो है हाइड्रोलिक के अंदर ऑयल फिल्ट्रेशन के लिए यहाँ पर ऑयल फिल्टर ऑफर किया हुआ है, जिससे इस ट्रैक्टर की लिफ्ट बेटर सेंसिंग के साथ में स्मार्ट तरीके से वर्क करे। यहाँ पर यदि हम स्टीयरिंग के अंदर बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में Single acting hydraulic power steering offer की हुई है और इसके अंदर भी कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में देख सकते हैं सेपरेट ऑयल बॉक्स दिया हुआ है, जिससे इस ट्रैक्टर की स्टीयरिंग लंबे समय तक स्मूथ परफॉर्मेंस के साथ में वर्क करे। साथ ही यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में 12 वोल्ट छत्तीस एम्पियर का अल्टरनेटर देखने के लिए मिल जाता है। और इस ट्रैक्टर में यदि हम बात करें दोस्तों डोजर वगैरह की पॉइंटिंग की प्रोविजनल की, तो वो भी कंपनी जो है आपको इस ट्रैक्टर में अप करा के देने लगी है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में डोजर वगैरह की प्रोविजनल पॉइंटिंग भी दे दी है, जिससे आप इस ट्रैक्टर में डायरेक्ट डोजर वगैरह की इंस्टॉलेशन ले सकते हैं। साथ ही यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर का इंजन ऑयल फिल्टर मिल जाता है। और इस ट्रैक्टर में यदि हम फ्रंट बम्पर को लेके बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में हंड्रेड के जी का एक क्विंटल का फ्रंट बम्पर ऑफर किया हुआ है। साथ ही इस ट्रैक्टर में दोस्तों इंजन की यदि हम बात करें तो इस ट्रैक्टर में मिलता है उनतीस सौ इक्यासी सीसी का three cylinder water coolant पचास हॉर्स पावर का इंजन, जो कि 205 न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करता है। आज की इस वीडियो में हम जिस ट्रैक्टर का फुल रिव्यू कर रहे हैं दोस्तों, आइए आपको इस ट्रैक्टर का पूरा लुक दिखाते हैं। ये है न्यू होलैंड कंपनी की तरफ से इंडिया में recently launch new Holland company की तरफ से आने वाला न्यू होलैंड का एक्सल छत्तीस सौ डैश टू। इस ट्रैक्टर में जो है आपको देख सकते हैं न्यू होलैंड कंपनी का डेलिकेटेड न्यू लेटेस्ट लुक देखने के लिए मिलता है। फ्रंट में यदि हम बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में चार प्रोजेक्टर हेडलैम्प की तरह हेलोजन लाइट ऑफर की हुई है, जो कि नाइट के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा शानदार विजिबिलिटी देने वाली हैं। और साथ ही इस ट्रैक्टर में जो है आपको फ्रंट में न्यू होलैंड कंपनी का डेलिकेटेड लोगो देखने के लिए मिल जाता है। लेफ्ट तरफ भी में जो है आपको इस ट्रैक्टर में न्यू होलैंड कंपनी का डेलिकेटेड लोगो, न्यू होलैंड छत्तीस सौ डैश टू एक्सल की बैजिंग मिल जाती है। साथ ही इस ट्रैक्टर ने इस ट्रैक्टर के इंजन कूलेंट सिस्टम के ऊपर बहुत तरीके से वर्क करके यहाँ पर आप देख सकते हैं जाली का जो कॉम्बिनेशन है शानदार दिया है। यहाँ से जो है हॉट हवा यानी कि गर्म हवा की एडजस्टिंग की एक और पॉइंटिंग दे दी है, जिससे इस ट्रैक्टर का इंजन अब और भी ज़्यादा तगड़े लेवल की कूलेंट सिस्टम के अंदर परफॉर्म करता है। इस ट्रैक्टर में यदि हम फ्रंट बम्पर को लेके बात करें तो यहाँ पर हमने आपको जैसा कि बताया हंड्रेड के जी का फ्रंट बम्पर मिलता है। फ्रंट एक्सल कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में heavy duty non adjustable straight forward company fitted offer किए हुए हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लाइफ और साथ में मजबूती आपको देने वाले हैं। साथ ही दोस्तों इस ट्रैक्टर में यदि हम बात करें टायर साइज को लेके तो अगला टायर जो है आपको इस ट्रैक्टर में सात पचास बाय सोलह का मिल जाता है। साथ ही कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में अपोलो कंपनी का टायर ऑफर किया हुआ है। पिछले टायर के अंदर यदि हम बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में चौदह नौ अट्ठाईस टायर साइज जो है पिछले में ऑफर किया हुआ है और यहाँ भी जो है आपको अपोलो का टायर देखने के लिए मिलता है। साथ ही कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर में राउंडिंग को बहुत ज़्यादा कम करने कर दिया है, जिससे अब कंपनी जो है आपको इस ट्रैक्टर में यदि हम वेट की बात करें तो यहाँ पर बत्तीस के जी की एडिशनल डिस्क के ऊपर वेट लगा के देती है, जिससे इस ट्रैक्टर की जो राउंडिंग है एकदम लेस देन के साथ में बेस्ट परफॉर्मेंस करने वाली हो गई है। साथ ही यहाँ यदि हम बात करें इस ट्रैक्टर में हीट गार्ड को लेके तो इंडिया के सबसे ज़्यादा डिफरेंट टाइप जो है आपको इस ट्रैक्टर में देख सकते हैं हीट गार्ड देखने के लिए मिलते हैं। ये जो है कीचड़ और साथ में इंजन से निकलने वाली गर्म हवा से जो है किसान को सेफ रखते हैं।
फुट स्टेपर जो है आपको इस ट्रैक्टर में न्यू होलैंड का डेलिकेटेड देखने के लिए मिलता है, जो कि इस ट्रैक्टर के प्लेटफॉर्म से कनेक्ट करके दिया जाता है। साथ ही इस ट्रैक्टर में जो है आपको यहाँ पर heavy duty company fitted driver grab handle और तीन जगह से सपोर्टिंग बार के साथ में आने वाला heavy duty company fitted passenger grab handle देखने के लिए मिलता है। आइए ले चलते हैं इस ट्रैक्टर में ऊपर की तरफ और भी ज़्यादा फीचर्स की बात करेंगे। उससे पहले अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं की तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस ट्रैक्टर में ड्राइवर के राइट तरफ यदि हम बात करें तो यहाँ पर डबल डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व का जो है सेपरेट लीवर मिल जाता है, जिससे आप इस ट्रैक्टर के डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व को ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर के डीसीपीसी लीवर मिल जाते हैं। साथ ही यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में लिफ्टोमेटिक का ऑप्शन भी दिया हुआ है, जिससे आप इस ट्रैक्टर की लिफ्ट को सेपरेट नेट में सेट करके एक बटन के माध्यम से ऑपरेट कर पाएंगे। साथ ही यहाँ पर ड्राइवर के राइट तरफ जो है आपको इस ट्रैक्टर के नंबर ऑफ गियर चार मिल जाते हैं और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में डिफेंशियल गियर मिल जाता है, ब्रेकिंग लॉकिंग मैकेनिज्म मिल जाता है। और ब्रेकिंग के अंदर बात करें तो इस ट्रैक्टर में जो है आपको multiplated oil immerse disc brake देखने के लिए मिलते हैं। ड्राइवर के लेफ्ट तरफ यदि हम बात करें तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में लो हाई का गियर मिल जाता है। पीटीयू के अंदर सेपरेट यानी कि इंडिपेंडेंट लीवर देखने के लिए मिलता है क्लच। और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में पीटीयू का सेपरेट लीवर, साथ में पीटीयू का फिर से बताना चाहूँगा सेपरेट क्लच देखने के लिए मिलता है। साथ ही कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में ट्रांसमिशन के अंदर सेपरेट क्लच दिया हुआ है, मतलब ये जो ट्रैक्टर है डुअल नहीं बल्कि डबल क्लच के साथ में आता है। और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में सुपर शटल गियर मिल जाता है, जिससे आप इस ट्रैक्टर में किसी भी गियर में आगे और किसी भी गियर में पीछे जा सकते हैं। साथ ही कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में ऑलमोस्ट बावन लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी ऑफर की हुई है, जिसको एक बार फुल कराने के बाद दिन भर आप बड़े आराम से चला पाएंगे। अब हम आपको इस ट्रैक्टर को स्टार्ट करके इस ट्रैक्टर के इंजन आरपीएम चेक कराते हैं, साथ में इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में मिलने वाली इंफॉर्मेशन को दिखाते हैं। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में जो है यहाँ पर आपको इस ट्रैक्टर में फ्यूल इफिशियंसी, ट्रैक्टर के लाइव आरपीएम की इंफॉर्मेशन, ट्रैक्टर टेम्परेचर की इंफॉर्मेशन और डिजिटल मीटर में जो है आपको इस ट्रैक्टर में ट्रैक्टर के टोटल ड्रिवन घंटे की इंफॉर्मेशन देखने के लिए मिल जाती है। चलिए आपको इस ट्रैक्टर को स्टार्ट करके साउंड नॉइसेशन और आरपीएम की इंफॉर्मेशन देते हैं। आरपीएम की यदि हम बात करें, इक्कीस सौ रेटेड कंपनी क्लेम करती है। ये देखिए टर्निंग रेडिएशन के अंदर यदि हम बात करें, इस ट्रैक्टर की जो स्टीयरिंग है बहुत स्मूथ वर्क करती है और बहुत शानदार कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में टर्निंग रेडिएशन ऑफर किया हुआ है। और इंजन कट ऑफ लीवर जो है आपको यहाँ पर मिल जाता है। साथ ही कंपनी ने जो है यहाँ पर आपको फाइबर का टूल बॉक्स ऑफर किया हुआ है, जिसमें आप इस ट्रैक्टर के टूल वगैरह को स्टोरेज करके रख सकते हैं। अब हम चलते हैं इस ट्रैक्टर में नीचे की तरफ, बात करेंगे और भी ज़्यादा फीचर्स की। सीट के अंदर बात करें तो मल्टी एडजस्टेबल आपको सीट मिल जाती है, जिसको हर इंसान अपनी कदकाठी के हिसाब से एडजस्ट कर सकता है, है ना। साथ ही इस ट्रैक्टर में फेंडर के नीचे जो गैप है काफ़ी शानदार कंपनी ने बरकरार रखा हुआ है, जिसे पड़लिंग मचौआ करते समय इस ट्रैक्टर के फेंडर नहीं बजेंगे।
पीछे की तरफ जो है आपको इस ट्रैक्टर में न्यू होलैंड के बहुत ऐसे ज़बरदस्त फीचर्स देखने के लिए मिलते हैं जो कि 50 हॉर्स पावर की श्रेणी में इस ट्रैक्टर को सर्वगुण संपन्न बनाते हैं। यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको देख सकते हैं सिक्स ईयर की टी वारंटी भी जो न्यू होलैंड है वो आपको इस ट्रैक्टर में ऑफर करने लगी है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में heavy duty company fitted dual distributor ball में मिल जाते हैं, जिससे आप एम बी प्लाउ और साथ में रिवर्सिबल प्लाउ जैसे बड़े बड़े संयंत्र ऑपरेट कर पाएंगे। टापलिंग के अंदर जो है आपको इस ट्रैक्टर में तीन पॉइंट मिलते हैं जो कि fully automatically depth and draft control bar के साथ में आते हैं। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में दो लीटर तक का वाटर स्टोरेज मिल जाता है, रिफ्लेक्टर की पोजीशन मिल जाती है। साथ ही इस ट्रैक्टर में जो है आपको कंपनी ने सेवन स्पीड एपेट्रा पीटीयू ऑफर किया हुआ है, जिससे ये ट्रैक्टर अपनी श्रेणी में सबसे ज़्यादा शानदार परफॉर्मेंस के लिए जाना जाता है। और इस ट्रैक्टर में यदि हम लिफ्टिंग कैपेसिटी को लेकर बात करें तो अठारह सौ से उन्नीस सौ केजी की बेहतर क्षमता वाली जो है आपको इस ट्रैक्टर में लिफ्ट कैपेसिटी देखने के लिए मिलती है। और इस ट्रैक्टर में जो है आपको प्लेनेटरी ड्राइव टाइप कंपनी ने रियर एक्सल ऑफर कर दिया है, जिससे अब आप इस ट्रैक्टर में हैवी से हैवी लोड वाले इम्प्लीमेंट के साथ में बहुत शानदार तरीके से वर्क कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में नंबर प्लेट फंसाने के लिए पहले से प्रोविजनल दे दी है। साथ में ब्रेकिंग लाइट और इंडिकेटर का परफेक्ट कॉम्बिनेशन। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में बैक लाइट मिल जाती है जो कि हेलोजन टाइप न्यू होलैंड ने ऑफर की हुई है। तो दोस्तों ये थी न्यू होलैंड कंपनी की तरफ से आने वाले न्यू होलैंड एक्सल छत्तीस सौ डैश टू ट्रैक्टर का फुल रिव्यू वीडियो। आशा करते हैं वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब। जय जवान जय किसान।